नमस्कार दोस्तों, Easy 2 Learn में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। हमारे Gate Practice question में ये आपके सामने सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा। आप इसको पढ़ लीजिए और खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, बाद में हम इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं क्या क्वेश्चन है हमारे लिए। A four pole separately excited wave wound dc Machine with a negligible armature resistance is is rated for the uh, 230 volt and 5 kW kilowatt at a speed of uh, 1200 RPM if the some armature coil are are reconnected from the lap winding. What is the rated voltage in volt and, uh, and power in kilowatt respectively at 1200 RPM of the uh, reconnected machine if the field circuit is field circuit is left unchanged? हमें वोल्टेज निकालना है और पावर निकालना है किसके लिए, जब लैप वाउंड है, जब मशीन लैप वाउंड है। स्टार्टिंग में हमें मशीन कौन सी दी है, वेव वाउंड। स्टार्टिंग में हमें मशीन वेव वाउंड दी है। वेव वाउंड मशीन को हमें लैप वाउंड में कनेक्ट करना है, उसके बाद में वोल्टेज और पावर कितना मिलता है ये हमें निकालना है। तो ऑप्शन दिए हुए, ये ऑप्शन है 230 volt and 5 kilowatt, B option है hundred and fifteen and five, five kilowatt, C option है hundred and fifteen volt and two point five kilowatt, C option है two thirty volt and two point five kilowatt. चलिए एक, एक तो हमें समझ में आ जाएगा कि हमें आ गया कि हमें लैप वाउंड के लिए वोल्टेज एंड करंट निकालना है। तो दोस्तों लैप वाउंड के लिए हमारा फार्मूला क्या था, V is equal to, V is equal to हमारा फार्मूला ये था ना, V is equal to phi, phi Z N P by A, ये हमारा फार्मूला था। चलो ठीक है, तो इसमें लैप वाउंड के लिए हम रख देते हैं लैप वाउंड। अब देखिए, sorry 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 my mistake, wave winding के लिए रख देते हैं क्योंकि हमें पहले वेव वाउंड मोटर दी हुई है, उसको हमें लैप वाउंड में कन्वर्ट करके ये सब वोल्टेज और पावर निकालना है। तो लैप वाउंड के लिए पैरेलल पाथ ये इक्वल्स टू ऑलवेज क्या होता है, 2, हम सभी लोग जानते हैं। अब और सेपरेटली एक्साइटेड और आर्मेचर रेजिस्टेंस भी क्या दिए है, निग्लिजिबल, यानी कि R A equals to zero हो गए हमारे, R A equals to zero हो गए। वोल्टेज भी दिया है V equals to two thirty volt and power भी दिया है, किसके लिए, वेव वाउंड के लिए। ये सब डाटा किसके लिए, वेव वाउंड के लिए।
आ, चलो वोल्टेज भी हो गया, पावर भी दिया हुआ है P equals to five K W kilowatt, ठीक है, और स्पीड कितनी दी हुई है twelve hundred R P M. अब हम कंसीडर करेंगे, चलो दूसरे पेज पे ले लेते हैं, for wave, for wave wound, for wave wound motor, फिर wave winding, for wave winding के लिए हम कंसीडर करते हैं। तो वोल्टेज कितना दिया हुआ था हमें, वोल्टेज दिया हुआ था two thirty volt equals to five, ठीक है, फाइव फ्लक्स की वैल्यू नहीं दी हुई थी, इनटू हमें जेड भी, हमें जेड भी नहीं दिया है, चलो इसको मैं जेड वन कंसिडर कर लेता हूँ, ठीक है, इनटू हमें पी कितना दिया, दिया हुआ है, पी दिया हमें पोल फोर पोल दिए हुए क्योंकि फोर पोल मोटर थी, और स्पीड जो है एन जो है हमें ट्वेल्व हंड्रेड आरपीएम दिया हुआ है, ठीक है। अब अपॉन ये आ, जो आर्मेचर पैरेलल, पैरेलल पाथ है, पैरेलल पाथ हमें कितने दिए हुए थे टू, लेकिन ये जो स्पीड है ये हमें आरपीएम में दी हुई है, आरपीएम में दी हुई है। इसको अगर हमें आरपीएस में, आरपीएस में अगर कन्वर्ट करना होगा तो डिवाइड बाय सिक्सटी से करना होगा, तो इसीलिए मैं यहाँ पे डिवाइड बाय सिक्सटी ले लूँगा, ठीक है। अब इसको मैं इक्वेशन नंबर वन दे देता हूँ, ठीक है। फॉर अब मैं आता हूँ लैप वाउंड की ओर, for lap, for lap winding, lap winding के लिए भी वही फार्मूला v equals to, ये v तो हमें निकालना है, ठीक है, फाइव इंटू फाइव नहीं दिया दिया हुआ है तो इसलिए वैस जैसा है वैसे ही हम रख देंगे, ठीक है। इसको Z number of conductor Z one इसको भी हम वैसे ही रख देंगे, ठीक है, ये भी नहीं दिया हुआ है। इसके बाद हमें पोल दिए हुए है four into twelve hundred R speed RPM में, ठीक है। अब डिवाइड बाय सिक्सटी, क्योंकि ये आरपीएम में है तो हमें आरपीएस में कन्वर्ट करना है, इसलिए किससे डिवाइड करेंगे सिक्सटी से। और, और अब बारी आती है पैरेलल पाथ की। लैप वाइंडिंग में, लैप वाइंडिंग में एक मिनट मैं पेन चेंज कर देता हूँ थोड़ा सा। लैप वाइंडिंग में number of pole equals to number of parallel path होते हैं, number of pole equals to number of parallel path होते हैं। ये हमेशा के लिए ध्यान में रखना है। जब, जब हमारा ये टॉपिक चालू था लैप वाइंडिंग और वेव वाइंडिंग, तब भी मैंने बताया था कि ये आपको पूरी ज़िंदगी में काम पड़ने वाला है। वेव वाइंडिंग में A equals to always two ये होता है, और लैप वाइंडिंग में P इक्वल्स टू ए यानी कि number of pole equals to number of parallel path होते हैं। तो ठीक है, हमें नंबर ऑफ पोल कितने दिए हुए हैं, फोर, इसलिए नंबर ऑफ पैरेलल पाथ कितने हो जाएंगे हमारे, फोर। इस इक्वेशन को मैं दो नंबर दे देता हूँ, ठीक है। अब दोनों equation number one and equation number two को मैं डिवाइड कर दूंगा। Divide equation number one and number two, ठीक है। अब डिवाइड कर दूंगा तो क्या हो जाएगा, two thirty, two thirty upon V equals to five into Z one into four into twelve hundred upon, upon sixty into two whole upon five into Z, uh, into four into twelve hundred upon sixty into four, sixty into four. अब देखिए इसमें से सब कट जाएंगे, सब कट जाएंगे, कट गए। अब ये सिक्सटी, ये सिक्सटी भी कट हो जाएगा। यहाँ पे रिमेन क्या हो गया हमारा, टू, अ, यहाँ पे टू रह गए, यहाँ पे फोर, इसका मतलब यहाँ पे क्या आ गया हमारा फोर बाय टू। चलो यहाँ तक तो आ गया हमारा फोर बाय टू। अब two thirty upon V equals to four by two, तो ये we equals to कितना आ जाएगा हमारा one one five, one one five volt. चलो वोल्टेज तो निकल के आ गया हमारा। अब हमें पावर निकालना है, पावर। अब हम पावर की बात करेंगे, पावर की पहले तो power for, power for wave wound, wave wound motor, wave wound motor के लिए सबसे पहले हम पावर देख लेंगे। तो total conductor in single path, एक पाथ में टोटल कंडक्टर कितने हो सकते हैं, total conductor, conductor in single path, path ये कितने हो जाते हैं हमारे, Z by two, Z by two. एक मिनट मैं पेन चेंज कर लेता हूँ। जेड बाय टू हो गए हमारे। अब जेड बाय टू का रेजिस्टेंस कितना होगा, let resistance Of Z by two conductor equals to R अगर मैं कंसीडर करता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, Z by two equals to R. इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, Z equals to R by two. ठीक है, अब पावर देखते हैं P, अगर वेव वाउंड के लिए पहले हम देख रहे हैं तो मैं इसको P1 दे देता हूँ, we square power का formula V square upon R one equals to R one की वैल्यू मैं Z के लिए कंसिडर करता हूँ, Z by two अगर मेरे कंडक्टर है, Z by two अगर मेरे कंडक्टर है, उसके लिए रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा मेरा आर बाई टू, तो मैं यहाँ पे V square upon V one square, यहाँ पे वन डिनोटेशन दे देता हूँ अपॉन आर बाय टू, इसको मैं इक्वेशन नंबर वन दे देता हूँ। अब बात करते हैं हम लैप वाइंडिंग की, for lap wound motor, motor उसके लिए। अब देखिए total conductor in single path, total conductor in single path, total conductor in single path कितने हो जाएंगे मेरे, ये क्या था हमारा Z by ये ही था ना, ये की वैल्यू कितनी थी टू थी, तो यहाँ पे ये की वैल्यू की क्या हो जाएगी Z by A equals to Z by lap wound में क्या होता है number of pole equals to number of parallel path, इसका मतलब पोल कितने थे फोर, तो चलो रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा इसके लिए, let resistance of single path, single path के लिए रेजिस्टेंस मेरा कितना हो जाएगा आर बाय टू, क्योंकि जेड की वैल्यू अगर मेरे यहाँ पे आर बाय टू थी, जेड की वैल्यू मेरे आर बाय टू थी, तो इसका मतलब मेरे अगर मैं यहाँ पे आर बाय टू अगर रख देता हूँ तो मेरा आंसर कितना आ जाएगा जेड अपॉन फोर, इस जेड की वैल्यू आर बाय टू अगर रख दूंगा तो कितना आ जाएगा मेरा R by R by two. ठीक है, ये आर बाई टू आ गया मेरा। अब सॉरी, ये सॉरी माय मिस्टेक, यहाँ पे कितना हो जाएगा मेरा R by eight, R by eight हो जाएगा। इसका मतलब मेरी आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, total resistance, total resistance, Equals to total resistance equals to R by eight. अब मैं पावर लिख लेता हूँ, नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। पी टू क्या हो जाएगा मेरा, पी टू इक्वल्स टू यानी कि पावर फॉर लैप वाउंड क्या हो जाएगा, P two equal to V two square upon R two. अब देखिए V two square upon R two कितना आ गया था मेरा, आर बाय एट। इसको मैं इक्वेशन नंबर दो दे देता हूँ, ठीक है। अब equation number one and two, power की जो इक्वेशन है वन एंड टू, उनको मैं डिवाइड कर देता हूँ, P one upon P two equals to V square one into R by two upon V two square into R by two, इस तरीके से लिख सकता हूँ। अब क्या हो जाएगा, वी वन मेरा कितना है टू थर्टी का square upon R by two into R by eight, R by eight upon मेरा we to कितना आया था one one five, one hundred and fifteen square. अब देखिए इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा वन। इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारा आंसर कितना आ जाता है वन। इसका मतलब P one upon P two equal to equal to one है। अब पी वन को P, P one by P two ये रेशो कब वन आएगा, जब दोनों पावर सेम होंगे। जब दोनों पावर सेम होंगे तभी वन आएगा ना। इसका मतलब अगर मैं पी वन की वैल्यू अगर उन्हों, उन्होंने वेव वाउंड के वक्त जब मोटर वेव वाउंड में थी तब पावर हमें फाइव किलो वैट दिया था, फाइव किलो वैट दिया था। जब मेरा P two five kilo watt रहेगा तभी तो वन आएगा ना। इसका मतलब क्या हो जाएगा, जब अगर P one five kilo watt है तो मेरा पी टू भी फाइव किलो वैट ही रहेगा, तभी तो जाके इसका रेशो वन आएगा ना, ठीक है, वन आएगा। तो हमारे आंसर में, आंसर में voltage V two one one five और पावर जो है फाइव किलो वैट की कौन से कंडीशन, कौन से ऑप्शन में दिया था देख लेते हैं। तो हमें voltage one one five and five kilo watt, kilo watt power supply हमें दिया गया था बी ऑप्शन में, इसीलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा है बी। यानी कि वोल्टेज की वैल्यू कितनी आई थी हमारी वन वन फाइव एंड पावर कितना आ गया हमारा फाइव किलो वैट, यानी कि इसका मतलब बी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है।
Due to reversal of power flow direction a cumulative compound motor becomes ना option number A a shunt generator, option number B series generator, option number C differential compound generator, option number D cumulative compound generator. इनका कहने का अर्थ यह है, अगर मैं कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर को अगर जनरेटर के तौर पे यूज करूंगा तो इनमें से कौन सा जनरेटर हो जाएगा, इनमें से कौन सा जनरेटर हो जाएगा। बहुत से लोग सडनली कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर है, मशीन तो चेंज होने वाली नहीं है, इसलिए धड़ाक से बिना सोचे समझे कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर पे टिक कर देते हैं। अब और बाद में उनको माइनस मार्किंग को फेस करना पड़ता है। इसके तो मार्क चले ही जाएंगे और माइनस में जो हमारे मार्क हो जाएंगे वो अलग से होंगे। इसीलिए पहले सोचो, हो सके अगर आपके पास टाइम है, वैसे तो टाइम हमारे एग्जाम में कम होता है, लेकिन हो सके तो पॉसिबल अगर होगा तो डायग्राम ड्रॉ कीजिए। अगर आपको थोड़ा भी एक percent, zero point zero zero one percent भी अगर आपको कंफ्यूजन लग रहा हो तो आप डायग्राम ड्रॉ कर लीजिए। चलिए देखते हैं डायग्राम ड्रॉ करने के बाद क्या इफेक्ट हो जाता है। चलो यहाँ पे डायग्राम ड्रॉ कर देते हो। मैं पहले मोटर कंसीडर, इन्होंने मोटर कंसीडर की है तो मैं पहले मोटर ही ड्रॉ करूँगा। कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर ड्रॉ, एक मोटर ड्रॉ करूँगा, शंट मोटर, ठीक है। इसके अक्रॉस में है फील्ड, ये हो गए मेरी सीरीज फील्ड और ये हो गए मेरी शंट फील्ड, ठीक है। और ये आर्मेचर, यहाँ पे जो मिलने वाला है वो मेरा, यहाँ पे जो मैं दूंगा वो सप्लाई वोल्टेज दूंगा, ठीक है। और वैसे ही मैं एक जनरेटर ड्रॉ कर देता हूँ, same as it is, as it is मैं जनरेटर ड्रॉ कर देता हूँ। ये हो गया मेरा आर्मेचर और ये हो गए मेरे शंट फील्ड, ये हो गए मेरे शंट फील्ड। और यहाँ पे मुझे मिलेगा ई जी जनरेटेड ई एम एफ जब मैं जनरेटर के तौर पे यूज़ करूँगा। अब देखिए कम्युलेटिव और डिफरेंशियल कंपाउंड, कम्युलेटिव कंपाउंड और डिफरेंशियल कंपाउंड की कंडीशन क्या है वो देख लेते हैं। पहले तो कम्युलेटिव कंपाउंड की कंडीशन देख लेते हैं। कम्युलेटिव कंपाउंड, उसकी कंडीशन क्या बोलती है हमें, जब series field, series field and shunt field, shunt field अगर ऐड हो जाए, अगर ऐड हो जाए तो उसी को हम कम्युलेटिव कंपाउंड बोलते हैं। और डिफरेंशियल कंपाउंड किसको बोलते हैं, डिफरेंशियल कंपाउंड किसको बोलते हैं? अगर सीरीज फील्ड, सीरीज फील्ड और शंट फील्ड एक दूसरे को अगर अपोज करती है, एक दूसरे को अपोज करती है तो वो डिफरेंशियल कंपाउंड हो जाती है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे जब मैं सप्लाई वोल्टेज दे रहा हूँ तो करंट की डायरेक्शन कैसी, इस तरीके से, यहाँ से इस तरीके से करंट जाएगा। ठीक है, और सीरीज फील्ड, अभी तक मैंने आर्मेचर की बात नहीं की, सीरीज फील्ड में डाउनवर्ड डायरेक्शन से करंट जाएगा और शंट फील्ड में से भी डाउन डाउनवर्ड डायरेक्शन से करंट जाएगा। अब मैं इस मोटर को जनरेटर के तौर पे यूज़ कर रहा हूँ, इसका मतलब आर्मेचर करंट फीड करेगा। ठीक है, आर्मेचर करंट फीड करेगा तो यहाँ से जाने वाली डायरेक्शन जो है इस डायरेक्शन से हो जाएगी, सीरीज फील्ड में से जो करंट फ्लो होगा वो इस डायरेक्शन से फ्लो होगा, और शंट फील्ड में से इस पॉइंट पे यहाँ से आर्मेचर आई ए, आई ए निकलेगा और यहाँ पे जाके डिवाइड हो जाएगा, कुछ करंट इस साइड में जाएगा, कुछ करंट एज पर रिक्वायरमेंट इस साइड में जाएगा। तो शंट फील्ड की डायरेक्शन कैसी होगी, डाउनवर्ड। शंट फील्ड की डायरेक्शन कैसी होगी करंट की, downward, as it is same motor और जनरेटर में सेम रहेगी। ठीक है, लेकिन सीरीज सीरीज फील्ड की डायरेक्शन, करंट की डायरेक्शन चेंज हो गई, हो रही है। जब मैं सप्लाई दे रहा था, इसका मतलब मोटर के तौर पे वर्क कर रहा था, तब डाउनवर्ड डायरेक्शन थी सीरीज फील्ड की, सीरीज फील्ड की, और जब मैं सप्लाई ले रहा हूँ, इसका मतलब कि जनरेटर के तौर पे वर्क कर रहा हूँ मोटर मशीन का, तब मैं मेरे करंट की डायरेक्शन अप साइड में है। अब देखिए कम्युलेटिव कंपाउंड की कंडीशन क्या कहती है, जब ये मोटर के तौर पे वर्क कर रहा है तब दोनों सीरीज एंड शंट फील्ड ये, ये दोनों ऐड हो रही थी। ठीक है, ये दोनों ऐड हो रही थी क्योंकि सेम डायरेक्शन थी, इसीलिए ये कंपाउंड तो हो गई। चलो यहाँ तक तो ठीक है, कंपाउंड हो गई। लेकिन जब मैं जनरेटर के तौर पे यूज कर रहा हूँ तो इन दोनों की डायरेक्शन अपोजिट हो गई, इन दोनों की डायरेक्शन अपोजिट हो गई, और अपोजिट डायरेक्शन वाली कंडीशन किसकी है, अपोजिट डायरेक्शन वाली कंडीशन किसकी है, डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर की। इसीलिए कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर अगर हम जनरेटर के तौर पे यूज करेंगे, कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर हम जनरेटर के तौर पे यूज करेंगे तो वो डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर हो जाएगा, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर हो जाएगा। यही हमारा सही आंसर है। अगर मैं कम्युलेटिव बिना सोचे समझे या फिर बिना डायग्राम निकाले अगर मैं डी ऑप्शन पे आने के कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर पे टिक कर देता तो मेरा आंसर रॉन्ग हो जाता था। तो यही सब बातें हमें ध्यान में रखनी है। अगर क्या होता अगर इसी न्यूमेरिकल को मैं अपोजिट कर दूं, चलो करके देखते हैं। Next numerical, not a numerical question.
चलो नेक्स्ट न्यूमेरिकल, पहले मैंने कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर ली थी, अब मैं डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर लूँगा तब वो क्या हो जाएगी देखते हैं। Due to reverse flow of reverse of the power flow differential compound motor becomes क्या हो जाएगी, शंट हो जाएगी, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर बन जाएगा या कम्युलेटिव कंपाउंड, ये दोनों तो नहीं होंगे, ये तो जाहिर सी बात है, ठीक है, ये दोनों नहीं होंगे। अब बात होगी कम्युलेटिव कंपाउंड और डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर की, ठीक है। अब वही डायग्राम अगर निकाल, वही उसी डायग्राम के तौर पे हम देखने जाए, वही सेम कंडीशन और वही डायग्राम देखने जाए तो क्या हो जाएगा, अगर डिफरेंशियल, अगर कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर जनरेटर के वो जनरेटर के तौर पे वर्क, वर्क करती है तब मेरी डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर बन जाती है। अगर मैं उसी को उल्टा कर दूँ, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर को अगर मैं कम डिफर सॉरी डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर को अगर मैं जनरेटर के तौर पे यूज़ करूँगा तो मेरी कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर हो जाएगी, सॉरी कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर हो जाएगा, कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर हो जाएगा। आप देख सकते हैं जैसे कि इससे पहले, इसके पहले एग्जाम्पल में था, जिस तरीके से हमने डायग्राम बना के ड्रॉ की थी, आप उसी तरीके से डायग्राम बना के ड्रॉ करके देखिए और कंडीशन अप्लाई करके देखिए, आपको आंसर मिलेगा कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर। जब भी डिफरेंशियल, ये बेसिक सी चीज़ है, अगर आप डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर को कम्युल, अगर आप डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर को जनरेटर के तौर पे यूज़ करते हैं, मोटर डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर को अगर जनरेटर के तौर पे यूज़ करते हैं तो वो बन जाएगा कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर। और अगर कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर को आप जनरेटर के तौर पे यूज़ करते हैं तो वो बन जाएगा डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर। यही बेसिक सा फंडा है, और फंडा भी कुछ बहुत बड़ा नहीं है, सिंपल सा है, direction of current. Cumulative compound में क्या होता है, सीरीज, सीरीज फील्ड और शंट फील्ड अगर ऐड होते हो तो वो जाएगी कम्युलेटिव कंपाउंड। अगर शंट फील्ड और सीरीज फील्ड ये एक दूसरे को अपोज करेंगे तो हो जाएगी मेरा डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर या फिर डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर। यही बेसिक सा फंडा है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। कल और, और ज़्यादा क्वेश्चन के साथ मिलते हैं हम, और ज़्यादा, और मैं सो, और मैं कोशिश करूँगा कि आपको टेस्ट सीरीज़ भी प्रोवाइड करने की मैं कोशिश करूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।